मुँह में घुल जाने वाले आज ये तिली खोआ के लड्डू, ऐसी रेसिपी आज से पहले आपने नहीं देखी होगी, यकीन मानिए बहुत ही यम्मी लड्डू बनते हैं ये। और हमारे यहाँ ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है, हमारे यहाँ हर किसी के घर में ये इस तरह के लड्डू बनाए जाते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है, ये मैंने थोड़ा सा भून के रखी थी तिली और इसको मैंने थोड़ा सा पीस लिया है, ज़्यादा नहीं पीसना है, इसमें थोड़ा थोड़ा एक आध दाना तिली का तिली का एक एक दाना होना चाहिए। अब इसमें डाल दूँगी मैं थोड़ा सा khoya. khoya भी मैंने ये मिल्क पाउडर से बनाया हुआ है, ये बहुत ही मिनटों में जल्दी से बन जाता है, तो इसको बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो इसमें मैंने यहाँ ली है आधा किलो से थोड़ा सा कम तिली है मेरी, एक कटोरी मैंने इसमें मावा डाला है और यहाँ एक कटोरी मैंने यहाँ इस शक्कर डाली है, बूरा मतलब जो बूरा आता है या देसी खांड वो ही हम इसमें यूज़ कर रहे हैं, चीनी बिल्कुल ही अवॉइड करें। और बस इसमें थोड़ी सी मैंने डाल दी है यहाँ इलायची कूट के, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही मस्त आएगा। आप एक बार इस तरह से बना के झटपट बनते हैं और सभी लोगों को बहुत ही पसंद आएंगे। और तिली थोड़ा मार्केट की लो तो वो ज़्यादा अच्छी रहेगी, जो घर की होती है वो थोड़ा कालापन आ जाता है उसमें। तो मैंने ये मार्केट वाली तिली ली हुई है, इससे इसका कलर भी बहुत सुंदर मार्केट जैसे लड्डू लगते हैं देखने में कि बिल्कुल मार्केट से लेके आए हैं। और टेस्ट भी बहुत ही अल्टीमेट आता है इसका ना। खोआ में मैंने थोड़ा सा जो हम मलाई बनाते हैं उसका भी थोड़ा खोआ बचता है, उसी में मैंने थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा मिल्क पाउडर ऐड करके इसको थोड़ा सा देर पकाया और बस khoya khoya भी हमारा तुरंत रेडी हो जाता है। अगर आपको khoya बनाना नहीं आता है तो मुझे कमेंट में लिखें, मैं खोआ बनाने की रेसिपी भी लेके आऊँगी। इस तरह से बस थोड़े थोड़े ऐसे हाथों से, बिल्कुल नरम हाथों से ये बहुत ही जल्दी आसानी से बन जाते हैं ये लड्डू। तो इस तरह से आप भी sankranti पे इसी तरह से बनाएं, बहुत ही यम्मी और टेस्टी, क्योंकि सर्दियों में ही खाया जाता है तिली तो ना, तो तिली khoya जो भी है, और बस बढ़िया से तिल गुड़ के, तिली खोआ के इस तरह के लड्डू हमारे यहाँ बनाए जाते हैं। तो सोचा मैंने आपके साथ भी शेयर करूँ कि हमारे यहाँ किस तरह से बनाए जाते हैं। और ये लड्डू आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें कि आपको कैसे लगे और आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, मुझे आप कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं। इस तरह से मैंने सारे लड्डू बना के इस तरह से रखे हैं, बहुत ही सुंदर, और बच्चे देख के ही हाँ मम्मा हमें खाना है। और मैंने थोड़ा सा इस पर पिस्ता से गार्निश कर दिया है और बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हो गया और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इनमें। एक मैंने बस ये थोड़े से ही बनाए हैं, ज़्यादा नहीं है देखो। और बस ये मेरे चल जाएंगे कुछ दिन, बच्चे कम ही खाते हैं हम, तो कोई आता है तो उसके लिए मैंने सोचा कि अच्छा लगता है इस तरह से। और ये देखिए मैंने ना इस तरह से थोड़ा सा मा इसका बचाया था, उसको मैंने ना इसे एल्यूमिनियम फॉइल में डाल के इस तरह से इसको रोल करके थोड़ी देर फ्रिज में रखा था, तो ये सेट हो चुका है। इसकी हम बर्फ़ी टाइप से मतलब अलग ही शेप इसका दे सकते हैं थोड़ा सा ना। तो इसको मैंने थोड़ा थोड़ा दूरी पर इसको कट करके इसका शेप दिया था। ये भी बहुत ही सुंदर लग रहे थे देखने में ना।
अगर कोई गेस्ट आता है हमारे घर पे तो उसको दे खिलाएँ तो बिल्कुल नहीं लगता कि हाँ हमने घर पे बनाए हैं, बिल्कुल मार्केट स्टाइल में लगते हैं ये। और मेरे को बहुत शौक़ है इस तरह से अलग-अलग कुछ बनाने का ना, तो मैं इस तरह से करती रहती हूँ और बहुत ही अच्छा दिखने में लगता है, खाने में तो है ही मस्त। एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अल्टीमेट है। और तिली हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तिली की रेसिपीज़ सर्दियों में ही खाई जाती हैं, गर्मियों में ये चीज़ नहीं खाई जाती, इसलिए तिली का कुछ ना कुछ खाते रहें सर्दियों में तो बॉडी भी गर्म रहती है और फ़ायदा भी होता है, दोनों चीज़ें होती हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया शेप आया है इसका। और क्योंकि ये तिली का है तो है ना, तिली इसमें थोड़ी दरदरी इसलिए फैल रहा है, इसको थोड़ा सा सेप देना पड़ेगा जिससे ये थोड़ा अपना सेट हो जाएगी। थोड़ा सा आप इसको इस तरह से कर दोगे तो अपने आप से सेट हो जाती है, फिर ये बिगड़ती नहीं है। तो बस थोड़ी सी मेहनत लगती है और बढ़िया सुंदर सुंदर मिठाइयाँ बन के तैयार हो जाती है हमारी। और देखिए कितनी सुंदर लग रही है ना देखने में, बाहर से तो ऐसे लग रहा है गजक जैसी लग रही है ना दूसरे दूर से देखने में ना, लेकिन बहुत ही सॉफ्ट है, बिल्कुल ही मुँह में घुलने वाली है। और एक बार खाओगे ना तो आप हर बार इसी तरह की बनाओगे यकीन से। और ये देखिए इसमें मैंने अंदर पिस्ता डाल दिए थे तो उसका फ्लेवर बहुत ही सुंदर आ रहा है। देखो मतलब लुक उसका बहुत ही सुंदर दिखने में लग रहा है, बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में ना। और पिस्ते का कलर वाइट पे ग्रीन तो लाजवाब कलर आ जाता है इस तरह से ना। आप ज़रूर ट्राई करें इस तरह की रेसिपीज़ और कैसी लगी कमेंट में ज़रूर लिखें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाएं। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और इन्जॉय करें मेरी वीडियोस और रेसिपीज़। ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में।